हे एवरीवन, मैं हूँ शुभी और आप देख रहे हैं glam up. Srinidhi Shetty Kannada film industry की फेमस एक्ट्रेस के साथ साथ एक बेहतरीन मॉडल भी है और सुपर नेशनल ब्यूटी पेजेंट को अपने नाम करने वाली सेकंड इंडियन भी। पर क्या आपको पता है केजीएफ से अपना मूवी डेब्यू करने वाली श्रीनिधि इंजीनियरिंग में जाने से पहले डॉक्टर बनने का सपना रखा करती थी, बट इवेंचुअली मॉडलिंग इंडस्ट्री में आ गई और उसके बाद कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री में। पर उनके लिए ये सब आसान नहीं था, बल्कि मॉडलिंग डेज में उन्हें उनके एक्सेंट के लिए बहुत क्रिटिसाइज किया जाता था और उनकी कम्युनिकेशन स्किल सुधारने के लिए भी उन्हें एडवाइस दी जाती थी। श्रीनिधि ने फिर खुद को आज कैसे इस मुकाम तक पहुंचाया, कैसे उनकी मां की डेथ हो जाने के बाद उनकी पूरी जिंदगी बदल गई और क्यों श्रीनिधि को छह साल तक केजीएफ के चक्कर में रुकना पड़ा और उस मूवी का पार्ट बनने से वो कैसे परेशान रहने लगी थी और कैसी थी उनकी और यश की पहली मुलाकात जिन्हें टीवी पर देखकर वो खुद दीवानी हो जाया करती थी। और श्रीनिधि की लाइफ से जुड़ी और भी ऐसी ही अनजानी बातें हैं जो शायद आप अब तक नहीं जानते, तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Srinidhi Shetty का जन्म 21 अक्टूबर 1992 को मैंगलोर कर्नाटका की एक तुलुवा बंट हिंदू फैमिली में हुआ था। उनके फादर रमेश शेट्टी मुल्की टाउन से है और उनकी मदर कुशाला शेट्टी किनीगोले सी थी। पर जब श्रीनिधि टेंथ क्लास में थी तभी बीमारी की वजह से उनकी माँ की डेथ हो गई। उनकी फैमिली में उनसे बड़ी उनकी दो सिस्टर्स भी है, अमृता शेट्टी और प्रियंका शेट्टी। अपनी माँ को इतनी यंग एज में खो देना उनके लिए आसान नहीं था, पर फिर भी श्रीनिधि ने खुद की पढ़ाई अफेक्ट नहीं होने दी, बल्कि अपना बेस्ट दिया। आज भी उन्हें अपनी माँ का साथ अपने साथ हर वक्त फील होता है और अपने पेरेंट्स की बॉन्डिंग देखकर ही उन्होंने पेशेंस, यूनिटी और मेहनत करना और अप्स एंड डाउन्स फेस करना सीखा है। अपनी schooling Shri Narayan Guru English medium school Mangalore से करने के बाद उन्होंने मैंगलोर के Saint Aloysius pre university college में एनरोलमेंट लिया। उसके बाद बैंगलोर की जैन यूनिवर्सिटी से उन्होंने इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में बीई की डिग्री ली। इंटरेस्टिंग बात यह है कि उन्होंने अपनी टेंथ ग्रेड 93.5% से कंप्लीट की और इंजीनियरिंग 85% से। और electrical and electronics engineering field को जहां टफ बोला जाता है, वहीं श्रीनिधि उसमें भी बेस्ट निकली। उनकी एजुकेशन देखकर आप समझ ही गए होंगे कि वो हमेशा से एक स्टूडेंट स्टूडेंट रही है, पर ब्राइट स्टूडेंट होने के बाद श्रीनिधि अपने कॉलेज डेज में बहुत से फैशन शोज में पार्टिसिपेट किया करती थी और कॉलेज डेज में एनसीसी कैडेट भी रह चुकी है। कॉलेज एंड हो जाने के बाद वो बैंगलोर की एसेंजर कंपनी में एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर काम करने लगी। तब उनकी फर्स्ट सैलरी 23,000 रुपीज पर मंथ थी और अपनी फर्स्ट सैलरी उन्होंने अपने फादर को लाकर दी थी, बट बाद में खुद को पैसों की जरूरत पड़ने पर उन्हें अपने पापा से फिर से रुपए मांगने पड़े। दरअसल बचपन से ही श्रीनिधि को डांस एंड मॉडलिंग का बहुत भूत सवार था और उसमें उन्हें बहुत मजा भी आता था। एंड लकीली फादर के सपोर्ट से उन्हें उनके सपने जीने का मौका मिल गया और वो अपनी जॉब छोड़कर मॉडलिंग की तरफ चली गई। साल 2012 में clean and clear fresh face में उन्हें पार्टिसिपेट करने का मौका मिला और वो उसके टॉप फाइव कंटेस्टेंट्स में अपनी जगह बनाने में कामयाब रही। उनके इस विनिंग के बाद तो जैसे उनकी लाइफ ने एक नया मोड़ ही ले लिया था और श्रीनिधि ने 2015 में मन्नापुरम मिस क्वीन कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया, जिसकी वो फर्स्ट रनर अप रही और साथ ही Miss South India, Miss Karnataka और मिस ब्यूटीफुल स्माइल जैसे टाइटल्स भी उन्होंने अपने नाम किए। सेम ईयर में ही श्रीनिधि ने मिस दीवा का ऑडिशन देने का डिसाइड किया, बट इसी दौरान टो फ्रैक्चर हो जाने की वजह से उन्हें डॉक्टर ने तीन महीने तक कंप्लीट बेड रेस्ट एडवाइस कर दिया। फिर नेक्स्ट ईयर 2016 के मिस दीवा पेजेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया और वो उसकी फाइनलिस्ट में जगह बनाने में भी कामयाब रही और फिर luckily Miss Supranational India का टाइटल अपने नाम करने में भी, जहां उन्हें उनकी स्माइल, बॉडी और फोटोजेनिक फेस के तीन सब टाइटल्स भी दिए गए। इसके बाद पोलैंड में हुए मिस सुप्रा नेशनल कॉन्टेस्ट में उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया, जहां के विनर रहने के अलावा उन्हें Miss Supranational Asia and Oceania जैसे टाइटल्स भी दिए गए। इस कॉन्टेस्ट के दौरान श्रीनिधि ने UAE, France, Japan, Singapore, Thailand, Slovakia, India and Poland में बहुत ट्रेवल किया और यही वो टाइम था जब श्रीनिधि की पर्सनैलिटी और ट्रांसफॉर्म होती चली गई और विनिंग के बाद से ही उन्हें एक्टिंग ऑफर्स भी मिलने लगे। किस्मत कहे या श्रीनिधि की माँ का आशीर्वाद, जिन्हें वो अपना एंजल मानती है, लगातार ही श्रीनिधि को लाइफ में सक्सेस ही मिलता रहा। शायद इसकी वजह ये रही हो कि उन्होंने अपनी माँ के लिए ये सब करने का सोच रखा था और इस बार फिर से श्रीनिधि को केजीएफ जैसी हाई बजट एक्टिंग फिल्म से डेब्यू करने का मौका मिल गया। उनके सक्सेस का सीक्रेट मोटो मैं इस वीडियो के एंड में बताऊंगी। खैर, केजीएफ का पार्ट बनने के बारे में उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि इसका पार्ट बनने में उन्होंने काफी बड़ी रिस्क ली थी, क्योंकि जिन लोगों ने उनके साथ 2016 में करियर स्टार्ट किया था वो तब तक ऑलरेडी टेन मूवीज कर चुके थे और लाइफ में आगे जा चुके थे। तब उन्हें पता भी था कि मूवी में बस उनका पाँच मिनट का रोल होगा और फिल्म का एक पार्ट बनना ही डिसाइडेड था। श्रीनिधि ने तब मूवी साइन करने पर सोचा था कि वो इस मूवी को रिलीज होने देंगी और उसके बाद ही कुछ और मूवी करेंगी, पर ये मूवी तभी दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई, यानी तीन चार साल तक के लिए खिंच गई और उनकी फैमिली एंड फ्रेंड्स के लिए ये वेट बहुत बड़ी बात थी। सब उनसे कहने लगे थे कि तुम्हारी उम्र जा रही है और तुम केजीएफ के चक्कर में कुछ नहीं कर रही, और दूसरों को आगे निकलता देख और घर वालों के ये शब्द सुनकर श्रीनिधि को एंग्जाइटी भी रहने लगी थी। पर कहीं ना कहीं उन्हें ये पता था कि मूवी किस खूबसूरती से बनाई गई है और उसका एंड रिजल्ट क्या निकलेगा, और इसलिए वो कॉन्फिडेंट रही कि यदि उन्हें दस साल में बस पांच मूवीज भी करने का मौका मिला तो वो पीछे पलटकर उन मूवीज का पार्ट बनकर खुश ही होंगी, इसलिए वो हड़बड़ी में कुछ भी साइन नहीं करना चाहती थी। केजीएफ के दोनों पार्ट्स के रिलीज के बीच ही उन्हें Tamil thriller film Cobra movie offer हुई और ऑलमोस्ट छह साल तक वो केजीएफ से ही जुड़ी रही। वहीं यश से उनकी पहली मुलाकात 2017 में हुई थी और वो उनसे मिलने से पहले बहुत नर्वस थी, क्योंकि वो यश की फिल्म्स थिएटर में देखा करती थी, पर मिलने के बाद वो काफी रिलैक्स एंड चिल थे और श्रीनिधि को भी कंफर्टेबल फील करा दिया और बाद में उनकी जर्नी बहुत ही स्मूथ जर्नी रही है। लास्टली श्रीनिधि बोलने से ज्यादा करने में विश्वास रखती है और वो मानती है कि सक्सेस के पीछे नहीं बल्कि एम्पावरमेंट और काबिलियत के पीछे भागना चाहिए और अपने बेस्ट से भी बेटर अपने हर काम में देना चाहिए।
तो ये थी एक छोटी सी लाइफ स्टोरी Srinidhi Shetty की लाइफ से। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि हाँ तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे चैनल पर और भी ऐसे ही वीडियोस मौजूद हैं उन्हें देखना बिल्कुल ना भूलें। मैं फिर आऊँगी एक नए वीडियो के साथ। Till then stay connected, be happy.